Hello friends, welcome back to myhappyplacemyterracegarden. मैं शिल्पा भोपाल से। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करती हूँ गार्डनिंग में व्यस्त और मस्ती होंगे। फ्रेंड्स, आप सभी को नववर्ष की बहुत सारी शुभकामनाएँ। आज मैं अपने गार्डन का एक छोटा सा अपडेट देने वाली हूँ।
ये देखिए इतना सुंदर कलर इसका एक आया है, बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल और बहुत बड़ा फ्लावर खिलकर आया है। इसी में का एक ये कलर, हर बार इसका कलर जो है वो और ज़्यादा डार्क होते जाता है। और इसमें देखिए आप कितनी सारी कलियाँ अभी भी बनी हुई हैं, हर ब्रांच पे कलियाँ हैं। फिर आज ये एक ऐसा पिंक कलर में भी फ्लावर ब्लूम हुआ है। ये मिनिएचर वाले, इसमें रोज़ पाँच छः पाँच छः फ्लावर्स आते हैं। और देखिए आप कितनी सारी इसमें अभी भी कलियाँ बनी हुई हैं। और ये, ये भी कलर आपको इसमें थोड़ा अलग दिख रहा है, पर ये टोटली डिफरेंट सा कलर है, बहुत सुंदर। और इसमें भी आप कलियाँ देख सकते हैं कितनी कलियाँ बनी हैं। एक ये ऑरेंज में भी आज फूल खिला हुआ है, इसमें भी बहुत सारी कलियाँ हर ब्रांच पे बन रखी हैं। ये मेरा, अ, पिंक वाला जो है बड़ा, अ, हिबिस्कस, इसमें भी बहुत, इसमें भी रेगुलर, अ, जो, अ, कलियाँ हैं ये बनी ही रहती हैं। और ये देखिए ये भी आज सारे स्पेंट हो गए हैं। और ये भी इनमें येलो वाला, ये बहुत सारी ब्लूम देखिए, अब ये प्लांट थक चुका है मेरा। तो ऐसे इस तरीके से सारे ही प्लांट्स पे अभी बहुत ज़्यादा, उम, अ, फ्लावरिंग हो रही है। और ये देखिए ये जो एक येलो है, ये एक अलग येलो वैरायटी है, ये ब्लूम होगी तब आपसे मैं शेयर करूँगी। हिबिस्कस का मेरे पास बहुत अच्छा कलेक्शन है। बस ये है कि सारे फ्लावर्स एकदम नहीं खिले रहते हैं, रोज़ कुछ कुछ अलग अलग फ्लावर्स डेली ही खिलते रहते हैं।
पिंक हाइब्रिड हिबिस्कस के भी मेरे पास बहुत सारे कलेक्शन है, अलग-अलग वैरायटी है, सबके पैटर्न और पेटल्स में डिफरेंस है। और ये एक मेरा ऑरेंज और काफ़ी कलर्स के इसमें पिंक में मेरे पास प्लांट्स हैं। और देखिए कितनी सारी कलियों से ये अभी इस टाइम पे भरे हुए हैं। तो हिबिस्कस का, हिबिस्कस पर्सनली मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। और ये देखिए रेड में, ये भी रेड में भी अलग-अलग वैरायटी है, देखने में ये कुछ एक जैसे दिखते हैं पर काफ़ी डिफरेंस है। ये ऑरेंज कलर का डबल पेटल का फ्लावर अभी इसमें खिलने वाला है। तो कुल मिला के अभी हिबिस्कस ठीक ही चल रहे हैं। मुझे शेवंती में वाइट कलर ही पर्सनली सबसे ज़्यादा पसंद है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ये उठकर दिखता है वाइट और येलो कलर। तो मेरे गार्डन का ये वाला ये पोर्शन जो है पॉन्ड साइड का, वो कुछ अभी इस तरीके से दिख रहा है। ये जो शेवंती के फ्लावर्स हैं ये पूरी तरीके से अब बहुत काफ़ी समय से ये ब्लूम कर रहे हैं, तो अब इनके जो फ्लावर है वो स्पेंड होने लगे। हालाँकि इस मेरे पोर्शन में थोड़ी सी धूप कम आती है, जिसके कारण काफ़ी दिनों से टिके हुए हैं, लेकिन अब ये बहुत ज़्यादा दिन तक नहीं चलेंगे। हमारे शेवंती के प्लांट्स ऐसा ही है कि एक बार ब्लूम कर लेते हैं तो महीना भर चल जाते हैं, उस बीच अगर उन्हें पानी और बहुत ज़्यादा तेज़ धूप ना लगे तो। तो ये वाला एरिया मेरा कुछ इस तरीके से दिखता है। इस तरफ पूरा मेरा गुड़हल का कलेक्शन है और ये एरिया मेरे मेरे गार्डन का मेरा सबसे ज़्यादा फेवरेट एरिया है। मैं आपको थोड़ा सा पीछे होकर दिखाती हूँ। ये देखिए यहाँ पे मेरी ये ग्रीन ग्रास हो जाती है। यहाँ चारों तरफ मैंने ऐसे इम्पेशंस के टब्स रख दिए हैं, कुछ शेवंती के प्लांट्स हैं। बहुत ज़्यादा डिटेल में अगर मैं आप लोगों को वीडियो दिखाऊंगी तो बहुत लंबा हो जाता है फिर फ्रेंड्स, तो इसलिए मैं जल्दी जल्दी आप लोगों को दिखाने की कोशिश कर रही हूँ। तो ये वाला जो एरिया है ये मेरे Garden का मेरा सबसे ज़्यादा फेवरेट एरिया है और पॉन्ड में अभी मुझे फिशेस भी डालनी है तो वो भी मैं डालूँगी तो आप लोगों के साथ शेयर ज़रूर करूँगी। ये मेरा ऑल टाइम फेवरेट बोगनविलिया ऐसा इस तरीके से मैंने बीच में रखा हुआ है। फिर यहाँ पे मेरे एलिफेंट जी एलिफेंट जी बहुत सुंदर दिख रहे हैं। वाइट में ये रेड का कॉम्बिनेशन बहुत ही ज़्यादा उठकर दिख रहा है। फिर इसके बाद देखिए मेरे ये छोटे छोटे एस्टर्स बहुत ही कलरफुल एस्टर्स हैं। और ये देखिए मैं आपको अपना विनका विनका दिखाती हूँ। ये विनका के उस तरफ अभी जगह नहीं होने के कारण बिल्कुल भी स्पेस नहीं है गार्डन में, इसलिए मैंने अपने सारे ही विनका अभी इस तरफ रख लिए हैं। और आप देख सकते हैं विनका पे फ्लावरिंग बहुत अच्छे से होनी स्टार्ट हो गई है। अभी मैं इसमें फ्लावरिंग ले नहीं रही हूँ, रॉक्सी अभी मैं इसमें फ्लावर फ्लावरिंग ले नहीं रही हूँ क्योंकि इसकी मैं पिंचिंग करना कर रही हूँ। जितनी ज़्यादा पिंचिंग होगी उतने ही ज़्यादा फ्लावर्स इसमें आएंगे। तो मैं अभी ये सारे ही देखिए मेरे जितने भी प्लांट्स हैं इनकी पिंचिंग करने में लगी हुई हूँ। तो आगे चल के ये हमें बहुत अच्छा अच्छा रिजल्ट देंगे। देखिए इसमें सारे अलग अलग शेड्स के हैं, बहुत ही अच्छी इनकी ग्रोथ चल रही है। और ये जो प्लांट है इस प्लांट में पूरे तीन कलर के विनका लगते हैं। ये देखिए एक तो ये लग रहा है, एक ये डार्क लग रहा है और एक वाइट में कुछ डॉट वाला भी फ्लावर इसमें खिलता है जो आज खिला हुआ नहीं है। तो ये तीन कलर एक साथ जब देगा तो बहुत ही ये भी प्लांट सुंदर दिखने वाला है। ऐसे ही देखिए मैंने यहाँ पे भी सारी पिंचिंग कर रखी है। तो विनका के भी मेरे पास काफ़ी सारे प्लांट्स हैं जो कटिंग से भी ग्रो हुए हैं और मैं छोटे छोटे सैपलिंग्स भी लेकर आई थी क्योंकि हमारे यहाँ पे सैपलिंग्स बहुत ही ज़्यादा सस्ते में मिल जाती हैं। फिर से वही जगह की कमी के कारण कुछ एक प्लांट्स ऐसे ही मेरे यहाँ रखे हुए हैं। ये डायंथस वगैरह के, डॉग फ्लावर के अभी समझ ही नहीं आ रहा है कि कहाँ रखूँ, स्पेस की बहुत ज़्यादा कमी हो जाए। फिर ये मेरे गार्डन का एक बुद्धा कॉर्नर जिसको मैं हमेशा ही अपने शेवंती से डेकोरेट करना ज़्यादा पसंद करती हूँ, पर इस बार लास्ट ईयर मैंने पूरी ही पिंक शेवंती से डेकोरेट किया था। इस बार मैंने पॉन्सेटिया और शेवंती से डेकोरेट किया क्योंकि शेवंती बहुत जल्दी अभी हमारी चली जाएगी, तो फिर इसके लिए मुझे फिर से कुछ ना कुछ और अरेंजमेंट करनी पड़ेगी फ्लावर्स की। तो ये आप देख सकते हैं ये ऊपर तरफ बुद्धा है, ये साइड में मेरे वाइट पॉन्सेटिया लगे हुए हैं और ये बुद्धा जी के पास यहाँ पे मैंने पूरे ही रेड पॉन्सेटिया रखे हैं, अपने पिंक पॉन्सेटिया जो देसी वैरायटी के होते हैं वो हैं। फिर उसके बाद की मेरी पूरी ही लाइन जो है वो आ, कुछ मस्टर्ड कलर के शेवंती की है। फिर इसके बाद पूरी ही लाइन मेरी एक साल्विया की है, रेड कलर जो बहुत ही ज़्यादा पॉपअप होता है। लेकिन यही है अभी एक बार फ्लावरिंग करके सारे ही प्लांट्स के फ्लावर्स जो है स्पेंट हो गए, फिर से इस पर जो है न्यू ग्रोथ शुरू हुई है। फिर इसके बाद की जो एक लाइन और ली है वो मैंने पॉम्पॉम वैरायटी के येलो शेवंती से ली है जो अब लगभग स्पेंट होने पे है। और इसके बाद की रो में मैंने रख दिए हैं अपने बोगन बिगोनिया। और उसके बाद मैंने सारी ही जो पूरी लाइन है ये मैंने सिलोशिया की रखी है जो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिखते हैं। और ये मैं आपको दिखाना चाहूँगी मेरा एक पिंक कलर का पॉन्सेटिया जो बेबी पिंक कलर का है और ये बहुत इजीली कटिंग से लग जाते हैं। और ये देखिए इन ये सारे ही कलर से बिल्कुल डिफरेंट है। इसमें पूरे ऐसे पिंक बेबी पिंक कलर के ही फ्लावर्स
पिगमेंटेशन होता है। तो ये एक अलग वैरायटी मेरे garden में हो गई है। अगले बार मैं इसको और कटिंग से ज़्यादा प्रोपोगेट कर लूँगी। ये देखिए बहुत ईजीली कटिंग से लग जाती हैं। मैं इनको तोड़ तोड़ के लगाती रहती हूँ और कटिंग से बहुत ईजीली सारे ही पॉन्सेटिया लग जाते हैं। ये मेरे जितने भी पॉन्सेटिया हैं सारे ही कटिंग से लगे हुए हैं। ये आप देख सकते हैं सब में लीफ निकलना स्टार्ट हो गई हैं, बहुत अच्छे से ये चल जाती हैं। और इवन ये जो ऊपर की पूरी लाइन लगी हुई है ये भी पूरी मैंने कटिंग से ही लगाई है।
तो ये देखिए कुछ इस तरीके से, और ये मेरी ईवा ईवा, और ये देखिए इस तरीके से कुछ हमारा जो कॉर्नर का लुक है ये निकल कर आता है। बहुत ही ज़्यादा सुंदर ये दिखता है। बोगनविलिया वगैरह सारे ही काफ़ी अच्छे चल रहे हैं, बहुत ही अच्छी इनकी अभी भी ब्लूम चली रही है, बहुत दिन हो गए। अब इनके फ्लावर्स जो है उस पेंट होने का टाइम आ गया। इधर भी मैं आपको दिखाऊं तो देखिए अब ये काफ़ी दिन नहीं रह पाएंगे, अब ये स्पेंट हो जाएंगे। बहुत दिनों से ये कम से कम महीना भर होने को आ गया, इसी तरीके से ये कंटिन्यूस ब्लूमिंग कर ही रहे हैं। इधर मेरे रोज़ेज़ रखे हुए हैं जो मैं आप लोगों को डिटेल्ड में एक वीडियो ज़रूर दिखाऊँगी अपने रोज़ कलेक्शन का। ये सारे ही मेरे हैंगिंग प्लांटर्स, इसमें अभी पिटूनिया लगाई हुई है मैंने, तो जब ब्लूम करेंगे तब ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिखने वाले हैं। और यहाँ से ये पूरी लाइन मेरी आप देख सकते हैं, पूरी की पूरी मेरी ये लाइन जो है ये जरेनियम की है। बेहद ज़्यादा सुंदर दिख रहे हैं ये सारे जरेनियम। जितने ज़्यादा ये अभी मोबाइल में सुंदर नहीं दिख पा रहे हैं उतने ज़्यादा ये एक्चुअली में देखने में लग रहे हैं। ये पूरी लाइन है, कम से कम बीस बाई बीस बाईस पॉट्स तो हैं ही मेरे पास जरेनियम के। और ये जरेनियम भी अब सारे स्पेंड होने में है फ्लावर्स, और सब में नई नई कलियाँ बन गई क्योंकि काफ़ी टाइम से ये ब्लूम कर रहे हैं। ये देखिए बहुत सारी इनमें हर प्लांट पे बहुत सारी कलियां बनी हुई हैं, क्योंकि ये देखिए बड़े बड़े फ्लावर्स जो है सारे स्पेंट होने में हैं। तो ये बहुत ज़्यादा सुंदर इस टाइम पे यहाँ का लुक निकाल रहा है। और ये ऊपर मेरी पूरी ही लाइन रियो की है। फिर इसके बाद मैंने यहाँ पे इस तरीके से पूरे ही अपने रेड कलर की शेवंती रख दी है। इस बार मेरे पता नहीं कहाँ पिंक कलर की मेरी शेवंती और दो तीन कलर और हैं जो लास्ट ईयर मेरे garden में थे, वो पता नहीं कहाँ गुम हो गए हैं। उनका एक भी प्लांट मुझे देखने को नहीं मिला, पता नहीं ऐसे कैसे हो गया। और जो कलर नहीं थे, येलो, मस्टर्ड, यही कलर सबसे ज़्यादा मेरे यहाँ पे प्रपोगेट हुए हैं। तो ये पूरी ही लाइन मैंने ऐसी रेड की रख दी है। इधर का एरिया मुझे देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है, बहुत ही सिंक्रोनाइज तरीके से एक रख रखे ये फ्लावर्स बहुत सुंदर दिखते हैं। फिर इसके बाद ये मेरा ग्राउंड ऑर्चिड, और ये पूरी ही लाइन मेरी जो है वो डहलिया की है। और डहलिया पे भी आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी ब्लूमिंग होना शुरू हो गई है। हालांकि ज़्यादातर फ्लावर देखिए एक ही कलर के निकल रहे हैं, पर अभी काफ़ी सारे प्लांट्स के मेरे फ्लावरिंग होना बाकी है, तो देखते हैं उसमें क्या कलर्स निकल कर आते हैं। फिर इसके बाद जो मेरी ये एक लाइन है ये पूरी ही इस तरीके से मस्टर्ड वाले
शेवंती की है जो बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिख रही हैं। देखिए इस तरीके से कुछ ये पूरी ही मेरी शेवंती रखी हुई है, बहुत सुंदर ब्लूम कर रही हैं। और ये देखिए ये वाली शेवंती मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई है, पर पता नहीं इसके सारे प्लांट्स बहुत कम प्लांट्स दिख रहे हैं। अलग अलग कलर के सारे प्लांट्स मेरे काफ़ी कुछ कटिंग सबकी लगाई थी, पता नहीं कैसे वो दिख ही नहीं रहे कहीं भी गार्डन में। और ये देखिए ये कलर कितना सुंदर दिख रहा है शेवंती का, सॉरी पैटर्न, ये वाला पैटर्न मुझे बहुत पसंद है। अब इसकी अगले साल मैं बहुत सारी कटिंग्स लगाऊंगी। और ये येलो मेरे स्पेंट हो गए हैं जीनिया, अभी वर्बीना भी काफ़ी अच्छे चल रहे हैं, बहुत सारे इस पर मेरे अभी कैलेंडुला भी खिलने लग गए हैं। और ये देखिए आप, ये पेंटास की भी जो ग्रोथ है वो बहुत अच्छी चल रही है, ये कटिंग से लगे हुए पेंटास हैं और काफ़ी अच्छे ये अभी चल रहा है। अब इनका तो ग्रोइंग सीज़न आने वाला है, फरवरी मार्च में इनको देखिएगा कितना ज़्यादा सुंदर ये ग्रोथ करके देंगे हमें। और ये पूरी ही एक लाइन मैंने पर्पल कलर के पिटूनिया लगा दिए हैं और एक में मैंने पूरे ही ये मजंटा लगा दिए हैं। तो अभी इनकी ग्रोथ हो रही है, जब ये पूरी फुल तर, फुली तरीके से और ज़्यादा पूरे भर जाएंगे तो इसके ये क्रेट्स वगैरह जो हैं ये दिखेंगे ही नहीं, सिर्फ फ्लावर्स ही फ्लावर्स यहाँ पे हमको पूरी तरीके से दिखेंगे। तो ये कुछ इस तरीके से मेरे यहाँ का इस पोर्शन का जो लुक है वो निकल कर आता है और बेहद खूबसूरत ये दिखता है। पूरा फूलों से अभी इस टाइम पे मेरा गार्डन जो है भरा हुआ है। तो यही हमारी मेहनत रहती है जो हम इतने महीनों तक मेहनत करते हैं विंटर गार्डन के प्रिपरेशन की, और अगर हमको इस तरीके से कुछ रिजल्ट निकलता है तो देखकर दिल खुश हो जाता है। बहुत ही अच्छा इस टाइम पर मेरे गार्डन का जो लुक है वो निकल कर आ रहा है। ये देख सकते हैं आप, पूरा फ्लावर से इस टाइम पर भरा हुआ है। और ये प्यारा प्यारा रोज़ भी आपको हैप्पी न्यू ईयर बोल रहा है। बहुत ही सुंदर इस टाइम पे फ्लावरिंग मेरे रोज़ पे भी चल रही है, बहुत ही प्यारे सारे रोज़ दिख रहे हैं। और ये देखिए नस्ट्रेशियम की ये पूरी ही एक लाइन जो है ये मैंने नस्ट्रेशियम की लगा दी है, तो ये भी अभी जब पूरे अच्छे से खिलेंगे तो बहुत सुंदर दिखेंगे। नस्ट्रेशियम का फ्लावर मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, इसका ऑरेंज कलर बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्ट करता है। और ये देखिए यहाँ पे सारे ही फ्लावर्स रोज़ में बहुत अच्छी फ्लावरिंग चल रही है और कई सारे फ्लावर्स तो स्पेंड भी हो गए जो मैंने कट कर दिए हैं। तो ये टाइम टाइम पे मैं आप लोगों के साथ इनके भी सारी फ्लावरिंग्स जो है वो शेयर करती रहूँगी। देखिए न्यू न्यू बर्ड्स आते ही जा रही हैं और जो न्यू ग्रोथ निकल कर आ रही है रोज़ में वो भी बहुत ही अच्छी निकल कर आ रही है। ये यहाँ से कुछ इस तरीके से मेरा वो बुद्धा कॉर्नर दिखता है। और मैं आपको दिखाऊं तो ये देखिए ये सारे ही मेरी कटिंग्स लगी हुई हैं और कटिंग्स में देखिए ये फ्लावरिंग भी कितनी ज़बरदस्त होना स्टार्ट हो गई है। ये भी सारे कटिंग के ही हैं और देखिए सब में छोटी छोटी बर्ड्स भी बनना अभी स्टार्ट हो गई हैं। तो आप भी साथों साथ साथ कटिंग्स लगाते ही जाइए। ये देखिए ये मेरी एक्जोरा की कटिंग है जिस पे अभी कुछ इंसेक्ट्स का अटैक हो गया था, तो कटिंग्स आप हाथों हाथ लगाते रहिए। मैं और भी दिखाती हूँ। ये देखिए ये मैंने अपने गुड़हल, देसी गुड़हल की पर्पल कलर वाले जो थे, उनकी कटिंग करी थी तो वो मैंने ऐसे ही इसमें खोच दी थी मिट्टी में। और देखिए इसमें भी अब न्यू ग्रोथ होना स्टार्ट हो गई है। ये वाली भी मेरी एक हाइब्रिड हिबिस्कस की कटिंग है। तो जब भी कटिंग करें तो ऐसे ही डालते जाइए, कहीं पर भी लगाते जाइए तो ये जर्मिनेट हो ही जाती है। पाँच छः पाँच छः लगा लीजिए, दो तीन तो आपकी प्रोपोगेट हो ही जाएँगी। ये आप देखिए कैलेंडुला का कलर कितना ज़्यादा सुंदर दिख रहा है, बहुत ही सुंदर कैलेंडुला का कलर एकदम पॉपअप होके निकल रहा है। बहुत सारी वैरायटी में प्लांट्स हैं, बहुत कलर्स हैं, लेकिन अगर एक एक को दिखाओ तो फिर वही है कि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है, फिर मुझे भी नहीं अच्छा लगता। वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा होने पर फिर आप लोग पूरा वीडियो देखते भी नहीं हैं। तो ये देखिए इस तरीके से बहुत सुंदर हर कलर के और हर इसके प्लांट्स लगे हुए हैं। और मेरे इस वाले पोर्शन में अब सारे ही जितने भी शेवंती के ये मदर प्लांट्स थे तो अब इनके फ्लावरिंग जो है ये पूरी ही स्पेंट होने में है। तो अब मैं इन सबको यहाँ से हटा देने वाली हूँ और यहाँ पे कुछ और प्लांट्स का मुझे अरेंजमेंट करना पड़ेगा। तो वो मैं बाद में देखती हूँ कि यहाँ पे और क्या लगाना है। यहाँ मेरे सारे ही मदर प्लांट्स के ही क्रेट्स रखे हुए थे, जो काफ़ी अच्छी ब्लूम करके अब स्पेंट होने में है। तो इधर के पोर्शन को मुझे थोड़ा सा चेंज करना होगा। और ये देखिए यहीं पर ही साथ ही साथ मैंने ऐसे टब्स में कुछ मल्टी प्लांट्स लगा दिए हैं। देखिए मल्टीपल प्लांट्स लगाए ये मैंने यहाँ पे आ, अपना इम्पेशंस लगा हुआ है अलाइसम लगा हुआ है एस्टर लगा है ये स्वीट विलियम है और ये क्लार्किया का एक प्लांट लगा हुआ है। और ये हमारा एनुअल क्रिसेंथेमम है। तो इस तरीके से जब ये पूरे खिलकर आएँगे पूरे एक साथ तो ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिखने वाले हैं। देखिए इस तरीके से मैंने काफ़ी सारे ये चार पांच टब्स मैंने बना लिए हैं और इनमें अब देखिए ब्लूमिंग भी होना स्टार्ट हो गई है। एक बार ब्लूम होके जा चुकी है। ये डायंथस है, क्लार्किया, स्वीट विलियम और अलाइसम। तो इसी तरीके से आप भी मिसमैच करके प्लांट्स लगाइए तो जब ये पूरी तरीके से ब्लूम करेंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिखने वाले हैं। और ये कुछ एक प्लांट्स जो अभी रखने की बहुत अच्छे से जगह नहीं हो पा रही है, बहुत ज़्यादा प्लांट्स हो जाते हैं फ्रेंड्स, इतने प्लांट्स को कहाँ जमाओ समझ में नहीं आता है। तो अब बस पंद्रह बीस, पंद्रह एक दिन और है, अगर शेवंती हमारी पूरी चली जाएगी तो पूरा गार्डन ही खाली हो जाएगा। उसके बाद फिर देखना पड़ेगा कि क्या कैसे जमाना है, क्योंकि अभी तो आधे से ज़्यादा पूरा गार्डन जो है वो सिर्फ शेवंती से ही भरा हुआ है। देखिए ये एक वैरायटी मेरी शेवंती की, ये भी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, लेकिन बस मुझे ये लगता है ये कलर्स जो है थोड़े दबे दबे से दिखते हैं। इनके इनके कंपैरिजन में अगर कुछ ऐसे येलो या ऐसे खिलते हुए कलर्स रहते हैं तो वो बहुत ज़्यादा सुंदर दिखते हैं।
और ये आप देखिए लेंटाना के जो मेरे प्लांट्स हैं, ये भी अब अभी तो इनकी फ्लावरिंग थोड़ी थोड़ी स्टार्ट हुई है, अभी इतनी अच्छे कंडीशन में ये नहीं है, लेकिन ये फरवरी मार्च के बाद अपना बहुत ही अच्छा बेस्ट देने वाले हैं ये। कि इस पोर्शन के उस तरफ मेरे सारे ही परमानेंट प्लांट्स का सेक्शन है, तो वो मैं आप लोगों को अभी नहीं दिखाऊंगी, बहुत ज़्यादा वीडियो डिटेल्ड हो जाएगा। ये देखिए मैं आपको यहाँ से अपना थम्बर्जिया दिखाऊं। ये देखिए इसमें थम्बर्जिया में भी फ्लावरिंग होना स्टार्ट हो गई है, ये बहुत सारी इसमें कलियाँ निकल रही हैं। तो ये पूरा जब ब्लूम करेगा तब मैं आप लोगों से शेयर करूँगी। ये मेरा क्रीम कलर का, ऑफ वाइट कलर का थम्बर्जिया है। उसके आगे उधर मेरे लैंड लोटस में भी फ्लावरिंग होना स्टार्ट हो गई है। प्लांट्स तो फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा है, बात वही है कि फिर एक एक दिखाऊँगी तो बहुत लंबा हो जाएगा वीडियो। जिस जिस पे जैसे जैसे फ्लावरिंग होती जाएगी वैसे मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। अडेनियम का प्लांट अभी ठीक ही ठाक चल रहा है, ऐसे तीन प्लांट्स मेरे और हैं जो उस तरफ रखे हुए हैं। तो देखिए कुल मिला के हमारा जो ये गार्डन है ये कुछ इस तरीके से निकल कर आता है और इस टाइम पर आप देख सकते हैं पूरा ही फुल ऑफ ब्लूम है, पूरे ब्लॉसम्स हैं, बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिख रहा है। और वो मेरा विशिंग वेल वो मैंने आपको अभी पास से नहीं दिखाया क्योंकि अभी मैं उससे फुली सेटिस्फाइड नहीं हूँ, मैं उसका कुछ पेंट का कलर चेंज करने वाली हूँ, तब वो और ज़्यादा खुलकर दिखेगा, पर अभी भी वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिख रहा है। तो उससे हमारे गार्डन में ऐसी छोटी छोटी चीज़ें रखने से एक ब्यूटी ऐड हो जाती है हमारे गार्डन में। और ये देखिए आप कितना सुंदर मेरा गार्डन इस टाइम पे दिख रहा है, बहुत ही ज़्यादा अभी प्यारा लग रहा है, फूलों से भरा हुआ, ये देख सकते हैं आप। और ये मेरा बोगनविलिया तो सब पे भारी है इतना ज़्यादा। और अभी आप प्लीज़ थोड़ी सी मेरे गार्डन की सफाई पे ध्यान मत दीजिएगा क्योंकि अभी कल ही मैंने पूरा अरेंजमेंट्स करा है। तो ये मेरा गेट से एंटर होते से ही इधर का जो एरिया है ये पूरा ही मैस पड़ा हुआ है। ये मुझे अभी आज देखती हूँ टाइम मिलेगा तो इसको मैं करती हूँ क्योंकि इतने सारे प्लांट्स हो गए हैं कि कहाँ जमा के रखूँ। और उस तरफ मेरे पूरे पेट्स रहते हैं इसलिए मैं उधर ज़्यादा प्लांट्स नहीं रख पाती, सिर्फ परमानेंट प्लांट्स ही मैंने वहाँ पर जमा के रखे हैं। तो ये आप देख सकते हैं ये मेरा एक ऑर्नामेंटल केल बहुत सुंदर दिख रहा है, ये भी ये रेड कलर का पॉन्सेटिया। और ये मेरे सारे ही इंडोर प्लांट्स जो मैं लेकर आई थी। हेलो ईवा, हेलो, हाय, बोलो हेलो। तो ये देखिए ये है ना इस तरीके से है, ये मैंने सारे ही अभी रिपोर्ट नहीं करे हैं, बिल्कुल टाइम नहीं मिल पा रहा है। ये मेरे इम्पेशंस के बहुत सारे टब तैयार रखे हुए हैं, इनको भी मुझे अच्छे से जमाना है। मैं कहाँ जमाती हूँ देखती हूँ। ये कुछ एक प्लांट्स ऐसे, तो ये पूरा ही जो एरिया है ये मेरा अभी ये वाला जो कॉर्नर है ये अगड़म बगड़म रखा हुआ है, तो इसको भी मुझे अच्छे से अभी सेट करना है। और यहाँ पर मेरे ये बुद्धा जी वाला कॉर्नर तो मैं आपसे शेयर कर ही चुकी हूँ। और यहाँ पर भी अभी मेरे सारे ही प्लांट्स रखे हुए हैं, ये मुझे अभी सारे आज जमाने हैं। ये देखिए मेरा ये एक और ट्रे जिसमें मैंने ये बिग क्लार्किया और अलाइसम वगैरह लगाए हुए हैं। तो आप भी इस तरीके से मल्टीपल प्लांट्स लगा के ट्रे तैयार कर सकते हैं। उधर मेरा जरबेरा रखा हुआ है जिस पे अभी बहुत सारी बर्ड्स आई हुई हैं, तो वो भी अब खिलने के लिए तैयार हैं। तो बस आज एक ऐसा ही छोटा सा क्विक अपडेट आप लोगों के साथ मुझे अपने गार्डन का शेयर करना था और न्यू ईयर के विशेष भी आप लोगों को देने थे। तो आशा करती हूँ आप लोगों को मेरा आज का अपडेट पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को पसंद आया है तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और जल्दी किसी नए वीडियो में फ्रेंड्स आप लोगों के साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए bye, take care, happy gardening and happy winters and happy new year.